हर शहर की अपनी अलग प्रकृति होती है, उसी हिसाब से अपराध का स्वरूप विकसित होता है। भोपाल प्रदेश की राजधानी है, ऐसे में यहाँ पर राजनीतिक हलचल ज्यादा होती है, जिसके चलते राजधानी में कानून व्यवस्था से जुड़े चुनौतियां ज्यादा है। वहीं इंदौर में जनसंख्या ज्यादा है, इसी के चलते वहां अपराध की संख्या भी ज्यादा है। पुलिस की जैसी प्राथमिकता होती है या चुनौतियां होती है, उस हिसाब से पुलिस काम करती है। यह कहना है भोपाल पुलिस आयुक्त हरिनारायणचारी मिश्र का।
इस समय मेरे साथ मौजूद हैं भोपाल पुलिस कमिश्नर हरिनारायण मिश्र चारी जी। सर बताएँ, कानून व्यवस्था को लेकर इंदौर और भोपाल में, आपको भोपाल में करीब नौ माह के लगभग हो गए हैं, तो इंदौर और भोपाल में क्या अंतर है अपराधों को लेकर?
हर शहर की अपनी एक अलग प्रकृति होती है और उसके अनुरूप अपराधों का स्वरूप भी उसी अनुरूप विकसित होता है। अगर इसको हम ध्यान से देखें तो दोनों महानगर एक madhya pradesh की नगरीय जो संस्कृति है उसको प्रतिनिधित्व करते हैं और दोनों ही अनूठे हैं अपने अपने तरीके से। पुलिसिंग के हिसाब से अगर हम देखें तो पुलिसिंग के हिसाब से भोपाल में कानून व्यवस्था से जुड़ी चुनौतियाँ ज़्यादा हैं। यहाँ पर पूरे प्रदेश से जुड़ी हुई जो बहुत सारी रैलियाँ, प्रदर्शन, धरने, वीआईपी विजिट्स, इनकी संख्या और बारंबारता काफ़ी ज़्यादा है। दूसरी तरफ इंदौर में बात करें तो इंदौर के जनसंख्या का जो आकार है लगभग दो गुना, दो गुना से थोड़ा कम है, लगभग ज़्यादा है और इसी कारण इसी अनुपात में अपराधों की संख्या भी ज़्यादा है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स की संख्या थोड़ी ज़्यादा है, तो इसलिए चुनौतियों का स्वरूप थोड़ा सा भिन्न है। लेकिन अगर संवेदनशीलता के हिसाब से देखें, दोनों अगर पूरे पुलिसिंग के कार्य के हिसाब से देखें तो यहाँ पर पुलिस का काम भोपाल में क्राइम से ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर के मुद्दों पर निपटता है, उसमें ज़्यादा समय देना पड़ता है पुलिसिंग के जो जुड़े मुद्दे हैं, और वहाँ पर अपराध से जुड़े मुद्दों में पुलिस ज़्यादा वक्त देती है। तो इसलिए दोनों अपने हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत चुनौतीपूर्ण है। और पुलिस की जैसी प्राथमिकताएं होती हैं, जैसी चुनौतियां होती हैं, पुलिस अपने को उसके अनुरूप ढाल करके काम करती है।
सर, भोपाल, भोपाल में एनडीपीएस के जो केस है उनकी क्या स्थिति है? इंदौर में ज़्यादा थे या भोपाल में?
भोपाल में हम लोगों ने काफ़ी कार्रवाई की है। अगर हम पिछले साल देखें तो लगभग पूरे पाँच करोड़ के आसपास के ड्रग्स यहाँ पर पूरे साल में पकड़े गए हैं। इसको लेकर के पुलिस बहुत सख्त है। और जहाँ तक हमने तुलनात्मक पूछा तो इंदौर में भी ये वहाँ भी चुनौती है और वहाँ भी पुलिस लगातार काम कर रही है, वहाँ भी की गई है। थोड़ा सा वहाँ पर चूंकि आबादी का विस्तार ज़्यादा है, यहाँ पे ज़्यादा जनसंख्या है वहाँ, इसलिए उनका अनुपात हो सकता है थोड़ा बहुत अंतर हो, लेकिन फिर भी अगर देखेंगे तो चुनौती महत्वपूर्ण होती है और अनुपातिक रूप से ये समान रूप से चुनौतीपूर्ण है, क्योंकि जनसंख्या के अनुपात में अगर देखेंगे तो चुनौतियां समान है और पुलिस ने दोनों जगह अच्छा काम किया है।
सर, अगर देखा जाए तो madhya pradesh का पड़ोसी राज्य राजस्थान, वहां से मादक पदार्थों की तस्करी लगातार हो रही है।
कोई कार्रवाई बड़ी नहीं हो पा रही
यहाँ पर ऐसा कोई गैंग नहीं आया है जो बड़े लेवल पे कोई इस तरह की गैंग से जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति हो या वांटेड हो, पकड़ा ना गया हो। पुलिस ने हर उस गैंग को पकड़ा है जो किसी भी तरीके के मादक पदार्थों से जुड़ा है। इसमें नेपाल से हम लोगों ने पिछले दिनों एक गैंग पकड़ा था जो नेपाल से जुड़ा हुआ था। अलग अलग दूसरे राज्यों से जुड़े हुए कुछ गैंग्स पकड़े गए हैं। तो सूचनाएँ जो आती हैं, पुलिस उसकी तस्दीक करके उसकी पुष्टि होने के बाद गंभीरता से कार्रवाई सुनिश्चित करती है।
है। देखा जाए तो सर, भोपाल में साइबर क्राइम बहुत बड़ा है। चंद मिनटों में पैसा हड़प लेते हैं बदमाश लोग, तो इनको आप कैसे
वर्चुअल वर्ल्ड एक ऐसा जगत है जिसमें अगर हम सावधान न रहें तो ठगे जाने की संभावना बढ़ जाती है। इसको लेकर के पुलिस ने हेल्पलाइन भी शुरू किया है और जागरूकता भी फैलाने की कोशिश की है। साथ ही साथ इस तरह के चुनौतियाँ बढ़ी हैं और इन चुनौतियों के मद्देनजर देखें तो लगभग एक करोड़ सत्तर लाख रुपए के आसपास ठगी किए गए भी पुलिस ने क्राइम ब्रांच ने लौटाए थे। लगभग हजारों मोबाइल्स जो इस तरह से जाते हैं, चले आते हैं, उनको पुलिस ला करके उनके जो उपभोक्ता हैं उन तक पहुंचाती है, जो उसमें कंप्लेंट रहते हैं उनको दिया जाता है। तो ये चुनौती जरूर है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कई आवरण के पीछे ये वर्चुअल क्रिमिनल्स कई दूसरे देशों में, दूसरे राज्यों में होते हैं। कई बार उनकी जानकारियाँ सटीक नहीं होती हैं, वहाँ तक पहुँचना काफ़ी दूर होता है। तो कई बार संभव है कि शायद पुलिस वहाँ तक पहुँचने में कई कठिनाइयों का सामना करे, लेकिन पुलिस की कोशिश रहती है कि जो भी ऑर्गेनाइज्ड गैंग्स हैं उन तक पहुँचे और जो व्यक्ति पीड़ित है उसको वास्तविक रूप से मदद मिल सके।
सर, देखा जाए तो मुख्यमंत्री जी ने हर जिले में साइबर थाने खोलने का ऐलान किया है, क्या मानते हैं इसको?
ये इस तरह के अपराधों के दमन करने के दिशा में एक बड़ा कदम होगा, इस चुनौती से निपटने के दिशा में बड़ा ही एक सकारात्मक कदम होगा और निश्चित तौर पे इसे पुलिस की जो चुनौतियाँ हैं उसे बेहतर ढंग से निपटने में पुलिस अपने को सक्षम पाएगी। बहरहाल अभी वर्तमान में सभी थानों में और सभी जिलों में इस तरह के प्रशिक्षित टीम है जो काम कर रही है, लेकिन अगर जैसा आप बोल रहे हैं कि थाने अगर बन जाते हैं तो थाने बन जाएँगे तो इससे पुलिस की जो दक्षता है और बेहतर होगी।
सर, इंदौर के बाद राजधानी में आत्महत्याओं का ग्राफ बढ़ा है, इसमें क्या है?
नहीं, आत्महत्या का बढ़ने जैसी कोई खबर नहीं है, लेकिन यह है कि यह हमेशा से एक चुनौतीपूर्ण मुद्दा रहा है और इसमें युवा खासतौर पर प्रभावित होते हैं, तो उसको लेकर के भी पुलिस यहाँ सकारात्मक ढंग से काम कर रही है।
सर, साइबर हेल्पलाइन जो है इसमें किस तरह का काम किया जा रहा है?
साइबर हेल्पलाइन यहाँ पे क्राइम ब्रांच उसकी लगातार निगरानी करता है और जो भी सूचनाएँ आती हैं उन सूचनाओं की पुष्टि होने के बाद उनके आधार पर पुलिस सही कदम उठाती है। खासतौर पे जितनी जल्दी सूचना मिले पुलिस के लिए काम करना उतना आसान हो जाता है। पुलिस की कोशिश रहती है कि सूचना मिलने के 24 घंटे के अंदर उसमें जानकारी मंगा ली जाए, खातों को ब्लॉक करवा दिया जाए, उसे सटीक जानकारी के आधार पर उपभोक्ता तो पैसा वास्तविक उसके खाते में वापस भेजा जा सके। तो ये पुलिस की कोशिश रहती है और पुलिस इसमें सफल भी रही है।
विधानसभा चुनाव 2023 तो हो गए हैं, अब 2024 में लोकसभा चुनाव है, इसमें पुलिस की क्या तैयारियां हैं?
आप जानते हैं कि जो चुनाव हुए, विधानसभा चुनाव बहुत ही अभूतपूर्व रूप से शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हुए और अब चूंकि लोकसभा की तैयारियां हैं, लोकसभा की तैयारियां पुलिस कर रही है। खासतौर पर इसमें प्रशिक्षण का एक दौर होता है। बहुत सारे हमारे नए जवान आए हैं, उनको हम लोग प्रशिक्षित करेंगे। खासतौर पर चुनाव की जो चुनौतियां होती हैं, जो पारदर्शिता होती है, जो तत्परता होती है, इन सारे मुद्दों के बारे में उन्हें बताया जाएगा। और साथ ही साथ जो हमारी टीम जो चेंज होती है, बीच बीच में कुछ टीम के साथी चेंज होते हैं, उनको इस चुनाव से संबंधित जो प्रशिक्षण है उसका हिस्सा बनाया जाएगा। बहरहाल टीम ने अभी हाल ही में अधिकांश लोग जो है पुरानी चुनावी प्रक्रिया में रहे हैं और उसका अनुभव से हैं, तो इसलिए एक अनुभव, पर्याप्त अनुभवी टीम है और पूरी अच्छे ढंग से, बेहतर ढंग से, सकारात्मक ढंग से इस प्रक्रिया को निपटाने में सफल होगी, ऐसा हमारा विश्वास है।
सर, देखा जाए तो महिला पुलिस थानों में नदारत रहती हैं महिला पुलिस, चाहे सब इंस्पेक्टर हो, आरक्षक हो, जो पीड़ित महिलाएं थानों में जाती हैं घंटों बैठी रहती हैं और ड्यूटी कम करती हैं, तो इसके लिए आपके क्या दिशा?
अगर कोई ड्यूटी नहीं करता है, अगर सूचना मिले, शिकायत मिले तो कार्रवाई की जाती है। सामान्य तौर पर तय किया गया है कि महिला अपराधों के मामले में आ, आ, महिलाएं जो हैं खासतौर पर उनकी सुनवाई महिलाओं के द्वारा होगी, उस पर एफआईआर महिलाओं के द्वारा होगी, विवेचना महिलाओं के द्वारा होगी और इसका पालन सख्ती से किया जा रहा है। अभी हम देखेंगे तो खासतौर पर भोपाल में काफी अभूतपूर्व रूप से कमी आई है महिला अपराधों के मामलों में। साठ प्रतिशत से ज्यादा ये कमी आई है हत्या जैसे मामलों में, सोलह प्रतिशत तीन सौ छिहत्तर के मामलों में कमी आई है, लगभग इससे ज्यादा कमी तीन सौ चौवन जैसे मामलों में आई है। तो जो छेड़छाड़ है, चाहे तीन सौ छिहत्तर जैसी घटनाएं हों, महिलाओं से संबंधित जो हत्या हत्या के प्रयास जैसी घटनाएं, इसमें भारी कमी आई है। और यह महिला संबंधी अपराधों में कमी इस बात का द्योतक है कि पुलिस ने न सिर्फ तत्परता से कार्रवाई की है, बल्कि पुलिस की जो जागरूकता अभियान चले हैं उसका भी असर हुआ है। हर रिपोर्ट पुलिस तक आई है और पुलिस की लगातार कार्रवाई से एक सुरक्षा का माहौल बेहतर हुआ है।
सर, देखा जाए तो पुलिस बल की बहुत कमी है, स्टाफ की भी कमी है, इसको आप कैसे दूर करें?
पुलिस बल में अभी कुछ भर्तियां हुई हैं, कुछ जवान आए हैं, लेकिन कुछ पद रिक्त हैं। पूरे जिले में तीन सौ से ज्यादा पद रिक्त हैं, तो उसको ध्यान में आगामी भर्ती की प्रक्रिया जो चलेगी उसमें निश्चित तौर पे ये कमी भी दूर हो जाएगी।
कैमरामैन हेमंत यादव के साथ मनोहर राजपूत, ACN Bharat, भोपाल।